हमड़ा करना है अगर पंचयात से में दिखा कोई फंड नहीं होता है तो सरकार पंचयात चुनों क्यों करवाता है जिस वक्त लोगों के मन से ये सुनने को मिला कि पंचयात से में दिखा कोई फंड ही नहीं होता जब गलत काम करने में गारजन और जनताओं की अविवाओं को सला नहीं लेते हैं तो हमें अच्छे काम करने में भी उन लोगों का सला नहीं लेना चाहिए उन लोगों को भी दिखाना है जो लोग ये बोल देते हैं कि हमारी ये हैं, हमारी वो है, आपकी उम्र कम है, आप उसके योग नहीं है, ऐसा नहीं कि आप राजाओं की बेटा ही राजा बने है, जब तक किसी आदमी को हो, आप प्रेरित नहीं कीजिएगा, तो वो अपना लगन खो देता है, जिसे आज हम गरीब का बेटा हैं, तो हम नहीं राजाएंगे, जब हम लोग पर समस्या आता है, तब हम लोग समस्या से निप्टारन करने का एक परियतन करते हैं, लेकिन तब तक समस्या से घीर जाते हैं, मधिपरवसंचार.com देख रहे हैं, आप मैं हूँ, आपकी साथ मंधिप कुमार, पंचाइच चुनों 2021 में बदलाओ तो काफी संख्या में हो रही है, अगर किसी भी पद को लेकर बात करें, चाहिए वो मुख्या पद की हो, या फिर पंचाइच समीती पद के हो, या फिर वार सदस, कहीं न कहीं नए चेहरे देखने को जरूर मिल रहे हैं, और अगर युबा इस चीज में अपना हि दाखिला किया है मुली गंच परखंड में, दिल्खुस कुमार मालाकार नाम है इनका और युबा है, इनसे जानते हैं कि आपने आज नामकन दाखिल किया ऐसा क्या जिस उम्र में युबा अकसर मस्ती करने का समय बिताते हैं, या फिर पढ़ाई में अपना समय वितीत करते आप समाज सेवा में बिते दिनों करोना के समय में भी आप जो है लोग के बीच बढ़ चट कर हिस्ता दिये, उनके दुख में जो है काफी सही योग किये पहले दूसर पर तम आपके चैनल को या दर्सों सारे को मैं दिल से हार्दिक वधाई देता हूँ और तमाम जनता मालिकों को भी आपने सही बोले कि कुरोना काल में भी आपने जनताओं के बीच मिड़े देखिए हम लोग गरीब किसीम की लोग है सर जब हम लोग पर समस्या आता है तब हम लोग समस्या से निप्टारन करने का एक परियतन करते हैं लेकिन तब तक समस्या से घीर जाते है समस्या से घीरन है जैसरे अज हम घ्रीब का बेटा है तो हम घरीब हहीं रह जाएंगे एक मारी संमाज ऑफ़ी कारे तो हम जो है कहीं चूह्स यूवा का एक पंचएथ लैंट के हाई सहगटू पंचेथ जिसमें युवा का इस तरह का बोलवाला रहा, जहांपर लोगों के दुआरा ये सुनने को मिला कि युवा है, कुछ नहीं कर पाएगा, ये चुनाओ नहीं जीत पाएगा, पर पहले ही यहांपर पंचायत में, इस पंचायत में कंप्रिटिसन बहुत तेज है, और आप भी य लिकों से आपके चैनल के मादेम से फिर पुना बोल देता हूं, कि जो आपने युवाओं की बात बोले, कैसा उनको प्रेरित किया जाता है, तो ऐसा प्रेरित करना एक उचीत होता है, जब तक किसी आदमी को आप प्रेरित नहीं किजेगा, तो अपना लगन खो देता है, वो अपने आपको समझ आता है, कि चुनो जीत जाएंगे, चुनो जीतने के लिए कापी मेनत करना पड़ता है, एक दूसरे से मिलना पड़ता है, संगर्स करना पड़ता है, जनता मालिक, अमारे पंचैत की सारे लोग ये जान रहे हैं, कि पांस साल में पंचैत समिती के काड़ का काम नहीं हुआ हम मेरा यह कहना है कि आप वैसे बेटां को अपने घर के मालिक बनाए जो पेड से चल सके मूह में आवाज हो और उनके अंदर काम करने की चमता हो अशन नहीं कि आप राजाओं की बेटा ही राजा बने यह जो रीत थी पहले राजा के बेटा ही प्रेड़ित आपको कौन के या खुद से प्रेड़ित हुए या फिर आपके पंचयत के लोगों ने कहा कि आप चुनाओं में आए और जो चुनाओं जितने के बाद और ज्यादा मदद कर दाए है। देखे नाही तो पहले तो जंदा के मान्दियम से में प्रेरेत नहीं किया गया, शुरूर राउंड में आशे चार सल पहले समलोग दरातल पर इस काम को कर रहे हैं, तो हमने अपने आप से सोचे, जब गलत काम करने में गारजन और जंदाओं की अविवाओं को इसला नहीं ल योगों के मन से ये सुनने को मिला कि पंचायत समीधिका कोई फंड ही नहीं होता है अगर पंचायत समीधिका कोई फंड नहीं होता है तो सरकार पंचायत चुनो क्यों करवाता है पंचैत में अगर आपको जन्ता चुंती है पंचैत समितिपद से तो सबसे पहले जोबी फंड़ वगर आएगा सबसे पहले किस परकार के काम करेंगे पहले जीतने के बाद, । अमारे भी लालस आ है, कि हम भी परमूख बने, और परमूख बनने के बाद उनको दिखाना है कुछ लोगों को कि हमारे अंदर भी वो काबिलियत है वैसे तो हमारे अंदर पहले से भी है कुछ और कुछ जाला ओर जाएगा जा हमारे अंदर पावर हैगा आपने कहा कि कुछ लोगों को दिखाना है यह कुछ लोगों को दिखाना है या फिर समाज को कुछ करके दिखाना है समाज को करके तो दिखाना है समाज को दिखा भी रहे हैं उन लोगों को भी दिखाना है जो लोग यह बोल देते हैं कि हमारी यह हैं हमारी आपकी उम्र कम है आप उसके योग नहीं है तो मैं उनको चैनल के माद्यम से बता देना चाहता हूँ मैं गर्जुएट आदमी हूँ और हमारी सोच उन नेताओं से उपर है हम इस परकंड में ही नहीं हम परकंड से उपर जाने के हमारी सोच है और हमारी समाज की एक नई संगठन भी बन चुकी है उनके माद्यम से हम जीला से नहीं राज में अपना काम करेंगे दिल्खुस कुमार से बाचित कर रहे थे कुलहःपटी पंचायच से समीती पद से आज इन्होंने मुली गंज प्रकंड में नामंकन दाखिला किया और ये लगातार कोरोना के समय में भी गरीबों के बीच जो है मास्क साबुन का वितरन करते आया है पठन-पाठन सामगरी बच्चों के बीच वितरन करते नजर आते रहते हैं और आज इन्होंने समीती पद से नामंकन दाखिला किया है इन्होंने कहा कि उन लोगों को कुछ करके दिखाना है जो लोग हमारे उपर कॉमेंट्स करते हैं और समाज के लिए हम हमेशा ततपर रहेंगे सेवादारी हमेशा जारी रहेगी इस वीडियो के बारे में आप कैसे सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राजूर दीजे बहराल मंदीप को दीजे इजाजत और देखते रहें मधिपुरा संचार